उदाहरण, x के लिए समीकरण को हल करें। X वर्ग प्लस 12x प्लस छत्तीस बराबर शून्य। हल, गुणांक है a बराबर एक, b बराबर बारह, c बराबर छत्तीस, d बराबर b वर्ग माइनस चार ए सी, d बराबर बारह वर्ग माइनस चार गुणा एक गुणा छत्तीस बराबर शून्य, क्योंकि d बराबर है शून्य के, इसलिए मूल है बराबर माइनस बारह बटे दो गुणा एक। इसे हल करने पर हमें प्राप्त होता है बराबर माइनस छह। X के लिए समीकरण को हल करें। पांच एक्स वर्ग प्लस छह एक्स प्लस एक बराबर शून्य। हल, गुणांक हैं a बराबर पांच, b बराबर छह, c बराबर एक, d बराबर b वर्ग माइनस चार ए सी, d बराबर छह वर्ग माइनस चार गुणा पांच गुणा एक बराबर सोलह, क्योंकि d अधिक है शून्य से, इसलिए मूल हैं बराबर माइनस छह प्लस माइनस वर्गमूल सोलह बटे दो गुणा पांच बराबर माइनस छह प्लस माइनस चार बटे दस। हल करने पर हमें प्राप्त होता है बराबर माइनस एक माइनस शून्य दशमलव दो। X के लिए समीकरण को हल करें। पांच एक्स वर्ग प्लस दो एक्स प्लस एक बराबर शून्य। हल, गुणांक हैं a बराबर पांच, b बराबर दो, c बराबर एक, d बराबर b वर्ग माइनस चार ए सी, d बराबर दो वर्ग माइनस चार गुणा पांच गुणा एक बराबर माइनस सोलह, क्योंकि d कम है शून्य से, इसलिए मूल हैं बराबर माइनस दो प्लस माइनस आयोटा वर्गमूल सोलह बटे दो गुणा पांच बराबर माइनस दो प्लस माइनस चार आयोटा बटे दस। हल करने पर हम प्राप्त करते हैं बराबर माइनस शून्य दशमलव दो प्लस माइनस शून्य दशमलव चार आयोटा।